एक लॉयर के वाइफ का एक टीनेजर के साथ अफेर हो जाता है लॉयर कोई बात पता चली पर उसका भी अफेर चल रहा था मूवी में ट्वीस्ट आने के बाद आगे किया होगा कि हम एक्स्पिनेशन में जानेंगे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको लॉयर्स वाइफ ये कोरियन मूवी एक्स्पिन करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बिना किसी देए के एक्स्पिनेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में गारेक्टर यंग हमें दिखाया जाता है वो एक्चुल में एक लॉयर है एक जगा पर वो क्राइम सीन पर पहुँच गया इस क्राइम सीन पर बहुत सालों पहले मर्डर करकर उनकी बॉड़ी गार दी थी यंग के क्लाइन के फादर की बॉड़ी भी समें थी क्लाइन इस सबसे बहुत दिस्टब हो गया और पुलिस से वो जगड़ा कर देता है इस जगड़े को सौल करते होए यंग इस गड़े में गिर जाता है इसके बाद उसकी वायव जिसका नाम है यून यह हमसे इंटर्डूस होती है यह बाइक राइड कर रही थी और उसके पीछे एक टीनेजर उसका पीछा कर रहा था अचानक से वो रस्ते से गिर जाती है यह टीनेजर ने नोटिस किया और वहाँ से चला गया आज उसकी मदर इनलो उसके बेटे का खैल रख रही थी जब उन्होंने मदर इनलो को घर पर छोड़ा तो उसका बेटा उसे पूछता है क्या ग्राइड मा को पता है कि मैं अडॉप्टर डूँ ग्राइड मा को आफकोस पता था यून कहती है तुम्हें कोई भी इंबरस होने की जरुवत नहीं है तुम मेरे बेटे हो और इस बात से प्राउड रहो इसके बाद रात में यंग यून के जगा पर किसी और लड़की के पास आया वो फिर घर पर आता है शौर वेगर लेता है घर पर हम देखते हैं कि उसके बेटे के साथ उसकी बॉर्णिंग बहुत अच्छी है आज राते तीनों साथ ही सो गए यंग यून से कहता है कल मेरे फादर मेंटल हॉस्पिटल से निकलने वाले प्लीज उन्हें पिक अप कर ले न यून ने कल अपने फादर इनलों को पिक अप किया फादर इनलों गहता है घर जाने से पहले क्यों न हम बेर ले फादर इनलों को बहुत सारे हैल प्रॉलम थे पर फिर भी यून उन्हें अलाव करती है इसके बाद यून को हम काम पर देखते है उसका एक स्टूडियो है जहाँ पर वो लड़कियों को डांसिंग सिखाती है मूवी के फास में हमने जिस टीनेजर को उसका पीछा करते हो देखा था वही टीनेजर उसके पास आया वो भी डांसिंग सिखना जाता था वहाँ की असिस्टन जब उसे क्वेशन करती है तो थोड़ा सा डर गया और यहाँ से चला जाता है घर पर यून का बेटा उसे कहता है कि मैं अडॉप्टेड हूँ इस वज़े से सारे बच्चे मुझे चिडाते है यून ने उसे कहा है ये डिलेवरी के वक्त मदर को तकलीफ होती है उसी तरीके से जब उसका बेटा उसके लाइफ में आया था तो उसे बहुत खुश हुई थी उसका हार्ट अपने बेटे के लिए एक करता है उसे बहुत प्यार करती है वो कभी भी उसे अलग नहीं समझती है आज राद यून और यंग इंटिमेट हो गए यून ने आज कल नोटिस किया है कि वो सैडिस्वाइड नहीं हो पाती वो फिर हॉल में जाकर योगा कर रही थी जो टीनेजर उसका बीचा कर रहा था वो ही उसका नेबर भी है उसे राद में भी दूरबीन से देख रहा था अगले दिन यून ने नोटिस किया कि वो लटका और उसके फादर ये दोनों हमेशा जगरते रहते है आज भी उन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई थी उस लटके को घर से निकलता दे यून भी उसका पीछा करती है वो डारेकले एक ठेटर में आया जहाँ पर एडल मूवी चल रही थी ठेटर में वो अकेला होता इस वज़े से मूवी चल नहीं रही थी पर यून ने भी वही तिकेट पाई किया यंग का जिस लटकी के साथ अफेर चल रहा है उसका नाम है किम आज यंग फिर से किम के पास आया हुआ था किम उससे कहती है मुझे लगता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ यंग कहता है तुम कन्फरम करने के लिए टेस्ट होगरा करवालो जब वो यहाँ था तो किम के दरवाजे पर कोई नौक करता है किम ने उस आदमें से कहा था कि मैं घर पर नहीं हूँ पर फिर विए उसके घर पर पहुँच गया था यंग पूछता है कि यह है कौन पर किम इस बात को इगनोर करती है यून जी इस टीनेजर लड़के की पीछे थी इसका नाम है शिन शिन और यून ने मूवी देखी और इसके बाद यून उससे गहती है कि हम दोनों एक दुसरे को जानते है तुम मेरे सामने ही रहते हो शिन ने फिर उसे लंज के लिए इन्वाइट किया और दोन एक जगा पर आते है इन्होंने बहुत सारी बात एकी आज यून को बता चला कि कीम एक्चॉल में प्रेगनेंट है तो इस वज़े से वो टेंशन में था इसके साथ-साथ डॉक्टर का भी फोन आया था इसके फादर की भी तबियत बहुत खराप थी उनके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है इन्सारी वज़े से वो डिस्टब हो गया और वो बहुत सारा ट्रंक करता है नेक सेर में हम देखते हैं कि केम को हस्पिटल में लेकर आया था उसका अबोशन करवा लेता है इसके बाद यंग यून अपनी मदर और फादर को लेकर डॉक्टर के पास आया डॉक्टर उसके फादर को समझाते है कि अगर आपने लाइफस्टाइल चेंज नहीं की तो आपके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है फादर इस बात को थोड़ा सा भी सिरेसली नहीं लेते है चेकप के बाद तुरन ये सब स्मोक कर रहे थे यंग हमेशा घर पर बहुत ही लेट आता है आज रात बेटा यून से भुचता है कि फादर अब तक घर क्यों नहीं आए क्या ओ जुट बोल रहे होंगे यून को इस बात पर बहुत ज़्यादा हसी आई पर फिर भी उसके मन में डाउट था तो जाकर हो यंग को देख कर आती है पर फॉर्चुनेटली यंग अपने आफिस में ही है रात में यून अपने फ्रेंड के साथ बात कर रही थी वो बता रही थी कि मुझे लगा था कि शादी के बाद मैं बहुत ही सैटिसफाइट रहूंगे उसे लगता है कि जब वो अन्मैरिट थी तो उसके लाइफ में बहुत सारे एक्साइडमेंट थी इसके बाद यंग ने यून से कहा कि कॉन्फरेंस के लिए मैं दो-तीन दिन बाहर जा रहा हूं पर एक्च्वल में वो केम के साथ हॉलिडे पर जा रहा था गर की साफ सफाई करते हो यून ने सब चीजे निकाली इसमें एक लाइट भी था वो पहले बहुत सारे माउंटन ट्रेकिंग क्या करती थी पर अब उसने डिसाइड किया क्यों शिन के साथ जाएगी ट्रेकिंग करते वोग शिन यून से गयता है थोड़े मंस में मैं हमेशा के लिए अमेरिका चले जाने वालो तब तक अगर तुम चाओ तो मेरे साथ अफेर कर सकती हो यून इस पर सिर्फ हस देती है उपर माउंटन पर चड़कर ये आराम कर रहे थे तब ही शिन ने यून को किस कर लिया इसे के साथ इनका अफेर स्टार्ट हो गया था यंग कीम के साथ एंज्या कर रहा था पर अचानक से उसके फादर की दबेद बहुत ही खराब हो गया उन्हें हुस्पिटल में एडमिट किया जाता है वो जल्दी से घर पर वापस आ रहा था पर कीम उसके साथ गाड़ी में ही इंटिमेट होने लगती है इसे के पैरलल में हम देखते हैं एक डिलिवरी मैन अपने फ्रेंज के साथ बहुत ज़्यादा ट्रंक हो गया अब रात हो चुकी थी और ये दोनों एक दुसरे के आमने सामने आये यंग ने उस आदमी को टकरा दिया उसे बहुत ज़्यादा चोट आ गयी थी वो जल्दी से उसे अपने गाड़ी में डालता है और हॉस्पिटल में छोड़ दिया कीम को घर चुटने के बाद वो अपने फादर के पास हॉस्पिटल में आया उसके फादर खुन की उल्टिया कर रहे थे इस सब बातों से वो डिस्टरब हो कहा था यून उसके पास आकर उसे सहारा देती है सारी चीजों को उसने आज बहुत ही अच्छे से हैंडल किया था कुछी दिनों में यंग के फादर की डेथ हो गए वो अपने फादर का सब सामान विकरा देख रहा था अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंट कर रहा था उसकी मदर ने कहा यह लाइफ में फर्स बार मैं सही तरीकी से फ्री हूँ फादर तो अल्रेडी मेंडल हॉस्पिटल में थे तो मदर ने उनके लिए वेट नहीं किया था उसको already किसी और के साथ affair चल रहा है वो उसके साथ खुश है और उसे के साथ रहना चाहती है जब यंग और यून एक साथ अकेले थे तो यंग उसे कहता है तुमने सब कुछ इसे बहुत अच्छे से हैंडल की उसे बहुत अच्छा लगा वो उसके लिए बहुत थैंक्फूल था वो यून से भैर दो करता है पर अपनी चीटिंग की आदत छोड़ नहीं पाता इसके बाद नेकसिन में यून और शिन ये दोनों फेस से मूवी देखने के लिए आये हुए थे यही बड़ी इंटिमेट हो जाते प्रिवेसली यंग ने जिस डिलूरी मैन को हीट कया था वो उसके पास रिक्वेस्ट करने के लिए आया कहता है प्लीज कोई भी चार्जेस प्रेस मत करना उसकी पूरी फैमिली उस पर डिपेंडन थी यंग ने उसे हाग कहा पर वो इसे इग्णोर कर देता है नेकसिन में शिन और यून ये यून के स्टूडियो में दोनों अकेले थे यून उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी तभी शिन के फादर ने इन दोनों को पकड़ लिया शिन के फादर बहुत जाता गुसा थे वो इउन को कंफरंट कर रहे थे तभी शिन ने जाकर अपना हाथ कास से टकरा दिया उससे खुनाने लग जया था तो फादर उससे हो हस्पिटल ले कर जाते है घर पर यून जब अपने बेटे के साथ थे तो उसका बेटा कहता है अगर तुम मुझे नहीं बताती कि मैं अड़ोप्टेड हूँ तभी सही होता यून ने कहा कि तुमसे कुछ भी छुपाना गलत होता और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ अगले सीन में हम देखते है कि यंग की मदर अपने न्यू पार्टनर के साथ इस कंट्री को छोड़ कर जा रही थी उसे छोड़ने के लिए यंग की पूरी फैमिली एरिपोर्ट पर आते है हस्ती कुछी उसे गुड़ बाई का शीन के फादर को इनके बारे में पता चलने के बाद भी शीन जाकर यून से मिल आता है इन दोलोंने अपना अफेर कंटिन्यू किया था इन सब बातों से परिशान हो कए शीन के फादर डारेक्ली यंग के पास आये उसे सब कुछ बात बता देते है एक्च्वल में उन्होंने शीन के पीछे एक प्राइविट डिरिक्ट्ट्यू लगाया था इस वज़े सुने पता चला था सारा एविडन्स उन्होंने दिखाया इस बात से यंग डिस्टब हो गया और शीन के फादर को यहां से निकल जाने के लिए कहता है वो रात में घर पर आया इसके बारे में यून से कुछ भी बात नहीं करता आज रात भी शान्ती से सोग गए अगली दिन हम देखते हैं कि यंग ने जिस डिलिवरी मैन को हिट किया था वो यह उसके घर का रसा ढून रहा था चलते चलते वो यंग के बेटे से ही मिला वो उसे गाड़ी पर बिठा कर एक सुमसान बिल्डिंग पर लेकर आता है यह डिलिवरी मैन बहुत ही डिस्टरब है यंग ने उस पर चार्जे स्प्रेस किया थे इस वज़े जो उसकी जॉब चली गई डिलिवरी मैन को पता था कि यंग और केम गाड़ी में एक साथ क्या कर रहे थे यह उसकी अकेले की गलती नहीं थी पर फिर भी उसे ही बनिश्मेंट मिल रही थी डिलिवरी मैन को लगता है कि जॉब चले जाने के पाथ उसकी पूरी लाइफ बरबाद हो चुकी है और यंग को ही दोशी मानता है उसे का बदला लेने के लिए उसमें उसके बेटे को डारेक्ली बिल्डिंग से नीचे गिरा दिया यह डिलिवरी मैन भी पहले नैशनल प्लेयर हुआ करता था वो अंडर करता है यह उसकी लाइफ यहां कैसे पोची और उसने भी सुसाइड कर ली अपने बेटे की डेड़ बॉड़ी को रिकगनाईज करने के लिए यून और यंग को बुलाय किया यह देखकर यह दोनों बहुत रोते है थोड़ा टाइम बीट कया यह दोनों घर पर आते थे और बहुत रोते थे यून को पता था कि यून उस पर चीट कर रही है और इस बात से और वी ज़्यादा खुसा था उसने फिर किम को यून के सामने कॉल लगा यूने सब सुन रही थी उसे पुछता है कि क्या तुमें कुछ भी फरक नहीं पड़ता यून कहती कि तुमें जो अच्छा लगे वो तुम कर सकते हो यून उस पर बहुत ज़ाद हो गुशा हो गया कहता है तुमें एक टीनेजर के साथ कैसे आफेर कर सकते हो यून भी उस पर गुसाओगी कहती है तुमने भी तो अफेर किया था ये दोनों एक दुसरे को माफ नहीं कर सकते इनमें बहुत बड़ी फाइट हुई फाइट करते करते यंग की वज़े से यून के हाथ पर चोट आके उसे हस्पिटर लेकर आता है यून को उसने घर चोड़ दिया और कीम से मिलने के लिए उसके घर पर आया कीम उसे कहती है कि आज राट में घर पर नहीं हूँ पर यून को उसके बहुत ज़ादा जरूरत थी उसके घर पर जाकर जबर्देशी डोर नौक करता है आज राट कीम किसी और के साथ थी इस बात से यून को बहुत बुरा लगा उसे ब्रेक अप कर लेता है यून को भी किसी की जरूरत थी वो शेन को बुलाती है और यून दोनों इंटिमेट हो जाते है घर आने के बाद हम उसे आइसक्रीम खाता देख सकते है और डारेक्ली नेक सिन्मा में दिखाया कया है कि वो हस्पिटल में थी वो प्रेगनन्ट है वो कभी भी मदर बन नहीं सकती थी इसी वज़े से अपने बेटे को उन्होंने अडॉप्ट किया था वो प्रेगनन्ट है या एक तरीक का मिरैकल था अब बहुत दिन बीच चुके थे यंग और यून ये दोनों अलग-अलग रह रह रहे थे यंग को जब पता चला कि यून ट्रेगनन्ट है तो उसके पास हो आता है कहता है प्लीज फिर से मेरे पास आ जाओ यून उसे मना करती है कहती है ये चाइल्ड तुम्हारा नहीं है यंग ने कहा कि जब हमने अडॉप्शन किया था तो मैं उसे अपना ही बेटा मानता था मुझे तब भी कुछ भी फरक नहीं पड़ा था और अब भी नहीं पड़ेगा वो फिर से बुछता है कि प्लीज मेरे पास वाप पसा जाओ यून इस बार भी उसे मना कर देती है पहले अफेर तो यंग नहीं किया था उसे इनॉर करता था टाइम नहीं देता था उसकी नीड्स को कम्प्रीट नहीं करता था तो इसी वज़े से यून ने उस पर चीट किया यहीं चीज वो फिर से रिपीट नहीं करना चाती वो अपनी लाइफ से खुश थी अपनी बेबी के लिए एक्साइटेर थी तो मौन करकर लाइफ को इंब्रेज करना सीख लेती है इसी तरीके से यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया